हेलो सब सभी स्वागत बात करेंगे यहाँ पर HDFC Life Insurance के बारे में। दोस्तों, इस स्टॉक में ऐसे दो बड़े BREAKING NEWS है जिसका असर इस स्टॉक पर हमें देखने को मिलेगा। पॉइंट टू पॉइंट समझना दोस्तों, इस स्टॉक में हेवीली यहाँ पर म्यूचुअल फंड ने बिकवाली क्यों की और यहाँ पर और एक लेटेस्ट न्यूज़ है वो भी मैं आपको बताऊंगा। अंडरस्टैंडिंग जरूर करना, जिनके पास भी दोस्तों HDFC Life का यहाँ पर शेयर अवेलेबल हो तो यहाँ पर आप पूरी चीज़ें देखना, आपको यहाँ पर पता चलेगा कि स्टॉक के गिरावट में आपको यहाँ पर खरीदारी करनी चाहिए क्या, स्टॉक यहाँ पर यहाँ से कमबैक करेगा क्या, सभी जो आपके क्वेश्चन है उसके आंसर मिलेंगे। तो स्टेप बाय स्टेप अंडरस्टैंडिंग करना, इस स्टॉक में फ्रेश एंट्री का भी मौका अवेलेबल है क्या, वो भी मैं आपको बताऊंगा। इसलिए दोस्तों देखिए, अपॉर्चुनिटी सभी को मिलती है, ग्रैब करना आनी चाहिए और इसका फायदा भी। तो यहाँ पर चलिए देख लेते हैं क्या चीज़ें होने वाली है यहाँ पर HDFC Life Insurance इस कंपनी में। यहाँ पर जैसे दोस्तों स्टॉक का परफॉर्मेंस देखें तो यहाँ पर कोई बड़ी इंप्रूवमेंट अभी तक नज़र नहीं आई है। जैसे मैं इसको ऑब्जर्व कर रहा हूँ, इस कंपनी ने जो डील की एसिड इंश्योरेंस कंपनी के साथ, तब से तो कोई बड़ा परफॉर्मेंस यहाँ पर देखने को नहीं मिला है। आप सभी को पता होगा, जो यहाँ पर न्यूज़ को हमने तब कवर भी किया था। यहाँ पर दोस्तों पिछले पाँच दिनों की बात करें तो ये पाँच परसेंट के करीब करेक्शन में नज़र आता है और एक महीने की बात करें तो आठ परसेंट के करेक्शन में। तो दोस्तों यहाँ पर ये अपॉर्चुनिटी की तरह आप इसको सोच सकते हैं जो आगे की सोच रखते हैं। बट मुझे ये बात ऐसी लगती है कि दोस्तों इसमें म्यूचुअल फंड ने क्यों स्टेक बेचा होगा, वो यहाँ पर हम पूरी तरीके से अंडरस्टैंडिंग करेंगे ज़रूर और यहाँ पर उसके रीज़न भी समझ लेते हैं। अभी यहाँ पर मैं पिछले छः महीने की भी बात करूँ ना, तो ये चार्ट पैटर्न बताएगा दोस्तों रिटर्न कितना है। कुछ भी रिटर्न नहीं, तीन रुपए को क्या रिटर्न कहते हैं क्या? बिल्कुल नहीं दोस्तों। और यहाँ पर हम लॉन्ग टर्म की जर्नी देखेंगे तो यहाँ पर देखिए एक साल में खाली तेईस परसेंट का रिटर्न। अभी देखिए आप हो मैं हो, क्या सोचेंगे दोस्तों, इतने सारे यहाँ पर पैसे लगा रहे हैं, कम से कम बीस तीस हज़ार रुपए लगा रहे हैं, तो रिटर्न हमें यहाँ पर अदर स्टॉक देखे, जैसे कोई भी यहाँ पर आप एग्जाम्पल के लिए कोई भी स्टॉक ले लेना, उसमें इससे काफ़ी अच्छे रिटर्न मिल रहे हैं, तो इसमें का पैसा निकाल कर अदर किसी कंपनी में पैसा लगाया जाए, यही सोच रखकर दोस्तों म्यूचुअल फंड ने अभी निवेश किया है वैसा। अब वो मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर दोस्तों कुल मिलाकर दस ऐसे स्टॉक है जिसमें म्यूचुअल फंड ने बाइंग और सेलिंग की है। उसमें यहाँ पर हम बात करेंगे, हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट है वो है दोस्तों HDFC Life, उसके बारे में। यहाँ पर उन्होंने कितने इक्विटी शेयर बेचे ऐसा डाटा कुछ नहीं है, बट हेवीली जो यहाँ पर सेलिंग है उन्होंने बताई है। यहाँ पर उन्होंने देखिए लार्ज कैप में जो बाय किए उसके बारे में डिस्कस किया है, HDFC asset management, ये सभी उन्होंने बाय किए वाले दोस्तों, Adani enterprises, SBI card, ये सभी उन्होंने यहाँ पर बाय किए। और इसमें देखिए however stock like Yes Bank, यहाँ पर HDFC Life Insurance, Bharti Airtel and Adani Green Energy weaknesses है, तो इसमें देखिए हायर सेलिंग उन्होंने कर दी है यहाँ पर म्यूचुअल फंड ने दोस्तों। और वो भी एक म्यूचुअल फंड की बात नहीं हो रही है, ये बात याद रखना, म्यूचुअल फंड्स है, क्या है? म्यूचुअल फंड्स। ये बात इंपॉर्टेंट है, जो लोग वर्ड टू वर्ड पूरी तरीके से समझते हैं चीज़ों को, उनको समझ में आएगा। और यहाँ पर उन्होंने दोस्तों जो सेल किया है, देखिए ten stock sale in the large cap, तो इसमें यहाँ पर आपको पढ़ने को नाम मिलता होगा दोस्तों HDFC Life Insurance. थोड़ा जूम कर कर भी बता दूँ, यहाँ पर ज़रूर देख लेना, ये जूम नहीं होता है क्योंकि ये इमेजेस है इसलिए। बट यहाँ पर उन्होंने डेट भी बताई दोस्तों, ये अक्टूबर और सितंबर, अगस्त सॉरी अगस्त और सितंबर के बीच में ये सेलिंग हुई है। और यहाँ पर क्वांटिटी दोस्तों लैक्स ऑफ है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी लैक्स है वो भी आप पढ़ सकते हैं, चाहे तो आप यहाँ पर पढ़ना, बहुत सी क्वांटिटी उन्होंने बेची है। अभी नेक्स्ट न्यूज़ के बारे में बात करें तो दोस्तों यहाँ पर न्यूज़ है कंपनी के यहाँ पर रिजल्ट से रिलेटेड नेट प्रॉफिट के बारे में। कंपनी की यहाँ पर हमें जो four percent year on year basis पर ग्रोथ देखने को मिलेगी, बोल तो ज़्यादा कोई बड़ी इंप्रूवमेंट नहीं होने वाली है, ये आप यहाँ पर समझ कर चलना। तो मैं आपको कहूँगा ज़रूर इसमें मौका मिले तो याद रखना दोस्तों, इस स्टॉक में यहाँ पर आप पूरी तरीके से पैसा लगाने के लिए थोड़ा सोचना, गिरन दो इसे यहाँ पर चाहे जितना गिरन देना, तब जाकर हम इसमें दाव लगाएंगे। आप यहाँ पर हम जैसे वॉल्यूम को चेक करें तो इसमें वॉल्यूम बहुत ज़बरदस्त नज़र आता है। बोले तो देखिए निवेशक इसको पॉजिटिव वे में लेते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। और यहाँ पर मुझे यही लगता है दोस्तों कि लोग यही सोचकर निवेश कीजिए कि आगे जाकर पैसा मिलेगा। और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि इस कंपनी में फ़ायदा क्या है। ये कंपनी इंश्योरेंस से जुड़ी हुई है। कोविड नाइन्टीन का जैसे टाइम पीरियड आया तब से लोग थोड़ा यहाँ पर क्या कर रहे हैं, इंश्योरेंस पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और इंश्योरेंस की ज़्यादा डिमांड बढ़ी है, क्योंकि कम पैसों में अच्छी खासी जो फैसिलिटी इंश्योरेंस से मिलती है वो यहाँ पर निकाला जा रहा है। और इसमें वॉल्यूम भी देखना, इसमें हमें सेवेंटी थ्री परसेंट दोस्तों, कम नहीं, इसमें कितना सेवेंटी थ्री परसेंट का वॉल्यूम है। तो काफ़ी अच्छी बात है ना इसमें कि वॉल्यूम भी लगातार इसमें तीस लाख की क्वांटिटी खरीदी गई है और कंपनी लगातार इसमें एबिलिटी बढ़ा रही है। तो इस पर ज़रूर फोकस रखना। इस कंपनी के रिजल्ट भी अभी आएंगे दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं बाईस अक्टूबर को। I hope आप सभी डिटेल देखकर समझ चुके होंगे इस कंपनी में क्या है और क्या नहीं। मैंने सब कुछ आपको यहाँ पर बता दिया। Thank you so much.